नमस्कार दोस्तों, shorts aryan gs में आपका स्वागत है। आप लोग थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे कि आखिर जो पेपर में ये निकला था, और आप लोग का भी बहुत सारा कमेंट्स आ रहा था कि सर नई दुनिया के पेपर में जो इसका आया था कि पेपर आउट हुआ है, तो आखिर उसके साथ कर्मचारी के साथ क्या हुआ है। तो आखिर उस दिन जो कर्मचारी जो एग्जाम लेने वाले थे वो तो Bsf का ही बंदा था। ये चीज़ तो आप लोग को खुद पता है कि हाँ Bsf का एग्जाम बंदा ले रहे थे। तो उसमें से ऐसे ये भी बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि सर उनका कहीं मतलब कि सस्पेंड तो नहीं कर दिया गया, मतलब एक बंदा को सस्पेंड कर दिया दे। देखिए दोस्तों, एक सस्पेंड चीज़ ही अलग होती है, एक डिसमिस चीज़ अलग होती है। एक होती है डिसमिस फ्रॉम सर्विस, तो सस्पेंड हो सकती है लेकिन डिसमिस फ्रॉम सर्विस नहीं हो सकती, क्योंकि अगर डिसमिस फ्रॉम सर्विस होगी तो जब तक नहीं किसी चीज़ का पक्का सबूत मिल जाता है तब तक किन्हीं को डिसमिस फ्रॉम सर्विस नहीं कर सकते हैं। लोग इसमें कमेंट्स कर रहे थे कि सर Bsf का एक बंदा, दो बंदा, चार बंदा इस तरह से सस्पेंड किए गए हैं, तो क्या ये रियली है या फेक है? इतना मतलब प्रूफ होने के बाद में भी एग्ज़ाम सर कैंसिल नहीं हो रहा है। तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि आखिर ये नई दुनिया वाला पेपर ने इस चीज़ को तो बात को लिया है, थोड़ा सा बात की चर्चा है जो थोड़ा सा आगे बढ़ गई है, इस पर एक्शन भी लिया गया है। और एक्शन लेने के साथ साथ में जिन जिन भी बंदों को उस सेंटर पे था उनको सस्पेंड का ऑर्डर हुआ कि भाई उनको सस्पेंड किया जाए। मैं एक बात आपको बता देता हूँ कि अगर मान लो कि पूरे Bsf में अगर एक बंदा गलती कर देता है तो ऐसा तो है नहीं कि Bsf का पूरा मतलब कि संस्थान ही गलत है या पूरा Bsf ही गलत है, ऐसा तो हो सकता है ना। जैसे सपोर्ट डेट के मान लो कि आपकी फैमिली में कोई एक भी आपका भाई हो, चाहे कोई हो, माता हो, पिता हो, चाहे कोई भी हो, अगर वो एक बंदा अगर गलती कर देता है तो ऐसा तो है नहीं ना कि आपका पूरा फैमिली ही खराब है। पूरा फैमिली तो खराब नहीं है ना। किसी एक बंदा ने गलती कर दिया, हो सकता बाय मिस्टेक गलती किया हो या मतलब जानबूझकर, ये तो ये चीज़ का तो प्रक्रिया ना हमें पता चलेगी ना आपके पता चलेगी, आखिर वो बंदा जानबूझ के किया या फिर गलती से बाय मिस्टेक ऐसा कर दिया। तो ऐसा तो है नहीं ना कि अगर पूरा मतलब फौज ही गलत है, ये चीज़ तो हो नहीं सकती है। लोग बोल रहे हैं कि Bsf में पेपर लीक हो गया, Bsf ठीक नहीं है, ऐसा है वैसा है। तो ऐसा बात नहीं है कि एक बंदा के चलते मतलब कि पूरा फौज खराब है। हाँ, एक बंदा के चलते पूरे फौज बदनाम हो सकती है कि भाई Bsf का बंदा था तो उससे क्या होता, पूरा Bsf बदनाम हो सकती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि एक बंदा के चलते पूरा Bsf ही खराब है। ठीक उसी तरह तो आपका फैमिली का मैं उदाहरण दिया कि आपका फैमिली में कोई एक बंदा अगर गलत करता है तो इससे पूरा बंदा तो गलत नहीं ना है। तो ऐसी कोई बात नहीं है। बाकी इस चीज़ पे अभी चल रही है, इसका जो होता है कार्रवाई वो चल रही है। तो सस्पेंड लेटर का ऑर्डर तो मिला है दोस्तों, लेकिन बात यह है कि उनका नौकरी से तो नहीं निकाला जाएगा जब तक नहीं इस बात का कोर्ट प्रूफ कर दे या इस चीज़ को जब तक ना प्रूफ हो जाए कि आखिर ये बंदा मतलब कि।
हाँ मतलब कि जानबूझकर गलत किया है, जानबूझकर पेपर ऐसा किया है, तभी वो बंदा को नौकरी जा सकती है, यानी डिसमिस फ्रॉम सर्विस जा सकती है। अगर इस चीज़ का अगर नहीं प्रूफ होता है तो फिर वो एग्ज़ाम ना कैंसिल होगा और ना ही उस बंदा का कुछ होगा, क्योंकि उसने बंदा ने कुछ गलत किया नहीं। लेकिन अगर प्रूफ हो जाता है तो एग्ज़ाम भी कैंसिल होगा और उस बंदा को डिसमिस फ्रॉम सर्विस, यानी कि उनको नौकरी से भी हाथ धोना पड़ेगा। ये चीज़ होता है, मतलब किसी चीज़ का एक रूल होता है, रेगुलेशन होता है, एक नियम होता है। ऐसा नहीं ना कि किसी को अरे गहरे और उठाओ जैसे मन में जिसको जो आया वैसे ही कर दे, ये चीज़ ये चीज़ तो होती नहीं है। तो यही बात थी। तो आप लोग को बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि सर मतलब उनका सस्पेंड लेटर हुआ है, तो ठीक है, ये चीज़ ऑर्डर निकला है, मैं मान रहा हूँ कि ये चीज़ ठीक है निकला, लेकिन मतलब कि मैं आप लोग से ये बात बता रहा हूँ, आप लोग का ज़्यादा यही चीज़ रहता है कि सर एग्ज़ाम कैंसिल होगा कि नहीं। तो मैं आपको बता देता हूँ कि एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होगा। ये चीज़ मैं पहले भी वीडियो में बता रखा था कि एग्ज़ाम कैंसिल होगा नहीं। अब आप लोग का रिजल्ट आएगा, रिजल्ट में डिले हो सकता है, रिजल्ट में डिले हो सकता है, लेकिन एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होगा। हाँ, इस चीज़ का अगर साफ साफ प्रूफ हो जाता है या साबित हो जाता है साफ साफ कि हाँ भाई एकदम मतलब पेपर इसने जानबूझकर लीक किया है या जानबूझकर, तब अंततोगत्वा में वो पेपर मतलब कि कैंसिल हो सकता है। दूसरी बात है कि ये पेपर इसमें तो अब डिले हो चाहे जो हो, अब तो जैसा हो, अब आगे क्या होता है तो भगवान जाने। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि आप लोग का BSF tradesman का न्यू भर्ती आना इकतीस सौ पोस्ट के करीब आने वाला है, उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा। नई भर्ती आने वाली है, अपना मार्च में इसको देखने को मिल जाएगा, नहीं तो जून जुलाई में देखने को मिल जाएगा। तो नई भर्ती भी आ रही है दोस्तों। तो मैं आप लोग से यही बताने के लिए आया था कि आप लोग टेंशन मत लीजिए, रिजल्ट आप लोग का आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा, उसके लिए टेंशन मत लीजिए। थोड़ा डिले हो सकता है इस वजह से, जो पेपर की वजह से है, तो इसमें पेपर ऊपर में आ गया है न्यूज़पेपर में, तो इसकी वजह से थोड़ा डिले हो सकती है, लेकिन मतलब कैंसिल नहीं होगा। हाँ, प्रूफ हो जाएगा तब कैंसिल हो सकता है, वो भी एक परसेंट चांस है, निन्यानवे परसेंट है कि आप लोग का रिजल्ट आएगा। तो यही जानकारी देने के लिए आए थे। तो दोस्तों आप लोग का वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, या किसी तरह का और भी कोई भी परेशानी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो सभी भाइयों को राम राम और जय हिंद।